Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हो दो एकदम किलर स्पेक्स वाले गेमिंग स्मार्टफोन्स को, जिनका नाम है Realme 13 plus और Oppo f27, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा मोबाइल बेटर होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें दोनों ही मोबाइल में आपको 6.67 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन डेंसिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको 395 ppi screen density देखने को मिलेगी। अगर बात करें screen protection की तो Realme में आपको screen protection देखने को नहीं मिलेगी, वहीं Oppo में आपको अशाही ग्लास की screen protection देखने को मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो Realme का वेट आपको 185 ग्राम देखने को मिलेगा, वहीं Oppo का वेट आपको 187 ग्राम देखने को मिलेगा। तो दोनों मोबाइल वेट में आपको एकदम सिमिलर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रिफ्रेश रेट की तो दोनों मोबाइल में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको फ्रंट ग्लास और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। अगर बात करें operating system की तो Realme में आपको एंड्रॉइड 14 operating system देखने को मिलेगा, जो कि Realme UI 5.0 पर बेस्ड होगा। वहीं Oppo में आपको एंड्रॉइड 14 operating system देखने को मिलेगा, जो कि कलर OS 14 पर बेस्ड होगा। चिपसेट की बात करें तो Realme में MediaTek Dimensity 7300 processor आपको देखने को मिलेगा, जो कि 4 नैनोमीटर प्रोसेसर होगा। वहीं Oppo में आपको MediaTek Dimensity 6300 processor देखने को मिलेगा, जो कि 6 नैनोमीटर प्रोसेसर होगा। तो यहाँ पे Realme का प्रोसेसर आपको काफ़ी फास्ट देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो Realme में Mali G six hundred fifteen M C two G P U आपको देखने को मिलेगा, वहीं Oppo में आपको Mali G fifty seven M C two G P U देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको Realme के काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो दोनों मोबाइल में आपको माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट देखने को मिलेगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो दोनों मोबाइल में one hundred twenty eight G B और two hundred fifty six G B के वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रैम की तो Realme में आपको आठ जी बी और बारह जी बी के वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, वहीं Oppo बस आपको आठ जी बी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो Realme में आपको U F S three point one storage type देखने को मिलेगा, वहीं Oppo में आपको U F S two point two storage type देखने को मिलेगा। और अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कैमरा सेगमेंट की तो दोनों ही मोबाइल में 50 और 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप होगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो Realme में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा, वहीं Oppo में आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सेल्फी कैमरा आपको Oppo का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोनों ही मोबाइल में आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें three point five M M jack की तो Realme में आपको three point five M M jack का फीचर देखने को मिलेगा, वहीं Oppo में आपको three point five M M jack का फीचर देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा और दोनों मोबाइल में आपको two point zero type C U S B port भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी की तो Realme में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों के ही फीचर देखने को नहीं मिलेंगे, वहीं Oppo में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों के ही फीचर देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें बैटरी सेगमेंट की तो दोनों मोबाइल में आपको पाँच हज़ार एम एच की एल एफ पी बैटरी देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो Realme में आपको 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी, वहीं Oppo में आपको 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे बैटरी सेगमेंट आपको Realme का काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा।
अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो Realme में गोल्ड, ग्रीन और पर्पल कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। वहीं Oppo में आपको ग्रीन और ऑरेंज कलर्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के प्राइस की तो दोनों मोबाइल का प्राइस 22,999 होगा। तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों मोस्टली फीचर आपको दोनों मोबाइल में एकदम सिमिलर देखने को मिलेंगे। मेजर डिफरेंस बस आपको इन दोनों मोबाइलों के प्रोसेसर में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको Realme 13 plus काफी फास्ट देखने को मिलेगा। तो इस कंपैरिजन का क्लियर विनर होगा Realme 13 plus। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में।